Hello, good morning everyone. मैं हरीश ठाकरान, नेशनल ट्रेनर्स, आप सब पार्टिसिपेंट का स्वागत करता हूं। और जैसा आप देख पा रहे हैं, हमारा जो सेशन है वो लाइव हो चुका है on our Facebook page, that is Keva Kaipo Industries Private Limited. तो वहां पे भी इसको मैक्सिमम शेयरिंग कर सकते हैं। तो एक बार फिर से आप सभी पार्टिसिपेंट का स्वागत है। और आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा सेशन है, वो है about sexual wellness. So just give me a second, I am going to share the presentation. और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी वॉइस सुनाई दे रही होगी और आप स्क्रीन भी देख पा रहे होंगे। अगर आपको मेरी आवाज सुनाई दे पा रही है और आप स्क्रीन देख पा रहे हैं तो please reply me in the chat box, क्या मैं ऑडिबल हूं और क्या आपको स्क्रीन विजिबल है? Please reply me in the chat box. Ji, thank you, thank you very much. और जैसा आप देख पा रहे हैं सेशन हमारा लाइव हो चुका है। तो आज, आज ये आइए आज मिलके इस सेशन को हम शुरू करते हैं। और जैसा आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Sexual Wellness की दुनिया में तहलका मचाने वाले कीवा के प्रोडक्ट्स के बारे में आज हम बात करेंगे। तो आइए इस सेशन को शुरू करते हैं। और सबसे पहला जैसा हमारा टॉपिक है Sexual Wellness, तो सबसे पहले समझते हैं, जानते हैं सेक्सुअल हेल्थ प्रॉब्लम, चाहे वो मैन हो या वुमेन हो, क्या है। और ये आपके सामने एक डाटा है जो बताता है कि आज के टाइम में मेल और फीमेल दोनों में ही सेक्सुअल प्रॉब्लम की प्रोबेबिलिटी, संभावनाएं कितना है। जैसा आप देख पा रहे हैं, अगर बात की जाए एज ग्रुप 15 साल से लेके 24 साल का, तो लगभग 56% लोगों को आज के टाइम में सेक्सुअल प्रॉब्लम। अगर एज की बात करें 25 से लेके 34 साल, तो लगभग 35% लोगों को है सेक्सुअल प्रॉब्लम। अगर एज की बात करें 35 से लेके 44 साल, तो ये डाटा है 26%, 45 से 54 साल में 40%, और 55 से लेके 60 साल में जो डाटा है, फिगर है, that is 72%। यानी ये है प्रिवेलेंसेस, यानी प्रॉब्लम होने की डाटा, प्रॉब्लम होने की संभावना है। तो आप देख पा रहे हैं, चाहे एज ग्रुप कोई भी हो, चाहे जवानी हो या हो मिडल एज या हो बुढ़ापा, सेक्सुअल प्रॉब्लम are always there. तो सबसे पहले हम बात करेंगे सेक्सुअल प्रॉब्लम्स क्या होती हैं और क्यों होती हैं, वो कौन से फैक्टर्स हैं, वो कौन से कारक हैं जिनसे प्रभावित होता है sexual health. The factor affecting sexual health both in male and female. तो सबसे पहला जो फैक्टर है that is called biological factor, यानी जैविक कारक। इसमें क्या होता है, सबसे पहला फैक्टर है that is कॉन्जेनाइटल एबनॉर्मलिटीज यानी जन्मजात परेशानियाँ, जन्मजात समस्याओं से हो जाती हैं sexual problem. Second factor is old age and sickness, यानी जैसे जैसे एज बढ़ती है या हो जाती है बॉडी में कोई बीमारी तो उससे भी हो जाता है sexual problem. Third is injuries, अगर किसी को कोई एक्सीडेंट हो जाए या जख्म हो जाए, चोट लग जाए तो उससे भी हो सकता है low sexual performance. Fourth is less secretion of hormones, यानी मेल और फीमेल्स के जो सेक्सुअल हार्मोन्स हैं अगर उनका निर्माण कम होता है तो उससे भी हो सकती हैं sexual problem. And last is pain and fatigue, यानी बॉडी में अगर कहीं पे दर्द होगा या होगा थकान, तो इस दर्द और थकान से भी हो जाती है सेक्सुअल प्रॉब्लम। उसके साथ साथ अगर बात करें हम नेक्स्ट फैक्टर का, तो वो है साइकोलॉजिकल फैक्टर, और ये है most crucial for sexual health, यानी मनोवैज्ञानिक या मानसिक कारण। सबसे पहले रीजन क्या है? Reason is disturbance and obstacles in the family relationship, यानी परिवार के अंदर जो रिलेशनशिप है, जो संबंध है, उनमें अगर कुछ परेशानियाँ हैं, दिक्कतें हैं, तो उनसे हो सकता है सेक्सुअल परफॉर्मेंस का डाउन हो जाना। उसके साथ साथ इनकम्प्लीट सेक्सुअल नॉलेज, यानी सेक्सुअल या सेक्स का अधूरा या सही जानकारी ना होना। उसके साथ साथ initial experience, sexual experience being bitter, यानी शुरुआती अनुभव जो होते हैं उनका खराब होने से भी हो सकता है प्रॉब्लम। उसके साथ साथ disinterest and disliking for partner, यानी अपने पार्टनर को पसंद ना करना या उसमें रुचि ना लेना भी एक कारण हो सकता है। और हो सकता है unnecessary hopes and expectation from the partner. उसके अलावा अगर बात करें हम मानसिक फैक्टर का, तो वो बहुत बड़ा है, वो है टेंशन एंड प्रेशर, यानी अगर तनाव ज्यादा होगा या प्रेशर ज्यादा होगा वर्क का, तो उससे भी हो सकता है low sexual performance. And the last is the death of beloved in beloved one in the family may cause psychological problem which may lead to sexual dysfunctioning. उसके साथ साथ अगर बात करें हम थर्ड फैक्टर का, that is hormones and genetic factor. तो अगर किसी भी मेल्स और फीमेल्स में अगर हार्मोन्स का सिक्रेशन कम हो सक हो जाता है तो उससे भी हो सकता है सेक्सुअल प्रॉब्लम। जैसे अगर बात करें मेल्स का, मेल्स में अगर हार्मोन सिक्रेशन कम होगा तो उससे स्पर्म का जो क्वालिटी है वो उसमें प्रॉब्लम आ सकता है, स्पर्म का जो नंबर है वो डाउन हो सकता है, स्पर्म का जो लिक्विड पार्ट है वो कम हो सकता है, या हो सकता है लो स्पर्म मोटिलिटी। उसके साथ साथ अगर बात करें हम फीमेल का, तो महिलाओं में अगर हार्मोन सिक्रेशन कम हो जाता है तो उससे क्या होगा, ओवुलेशन यानी अंडा बनने का जो प्रोसेस है उसमें प्रॉब्लम आ सकता है, महिलाओं में अंडा अच्छे से नहीं बनेगा। उसके साथ साथ जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसमें हो सकती है प्रॉब्लम या इरेगुलरिटीज अगर हो, less secretion of the hormones, तो इनकी वजह से भी हो जाती है मेल्स और फीमेल्स में सेक्सुअल प्रॉब्लम। उसके साथ साथ अगर बात करें हम जो सबसे बड़ा आज के टाइम पे फैक्टर है which, which is causing maximum sexual problem and that is stress, यानी कि तनाव, चिंता एक ऐसा फैक्टर है जिससे होती हैं बहुत सारी सेक्सुअल रिलेटेड प्रॉब्लम। जैसे अगर किसी को तनाव है तो तनाव भी है दो प्रकार का। पहला साइकोलॉजिकल स्ट्रेस यानी मानसिक तनाव, और इसमें क्या होता है डिप्रेशन और एंजाइटी। अगर किसी को अवसाद का या एंजाइटी का प्रॉब्लम है तो उसका हो सकता है low sexual performance. And second is physiological stress, यानी हमारी बॉडी का जो फिजियोलॉजी है उसमें अगर कुछ स्ट्रेस हो जाए, तनाव हो जाए, तो उससे हो सकता है नर्वसनेस या बॉडी में एनर्जी लेवल का कम हो जाना, which may lead to sexual problems. उसके साथ साथ अगर हम बात करें इफेक्ट का, that effect of medication, यानी अगर कोई इंसान लगातार लेता है allopathic medicine such as alcohol, alpha blocker, amphetamines, anticonvulsant, diuretics और मारिजुआना, इस टाइप का अगर कोई मेडिसिन लेता है तो उसको हो सकता है सेक्सुअल प्रॉब्लम। उसके साथ साथ अगर बात करें हम सेक्सुअल प्रॉब्लम का, तो एक बहुत कॉमन जो सेक्सुअल प्रॉब्लम होती है उनको बोल देते हैं हम सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग, यानी सेक्सुअल जो परफॉर्मेंस है उससे अगर एक या दोनों पार्टनर अगर संतुष्ट नहीं होते तो उसको बोला जाता है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग, यानी जो नॉर्मल फंक्शन है उसमें प्रॉब्लम हो जाना। और अगर बात की जाए सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग का, तो इसके क्या-क्या कारण हैं, किन कारण से होता है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग। तो पहला है फिजिकल कॉज, और इसमें सबसे पहले आता है अगर किसी को है प्रॉब्लम ऑफ डायबिटीज, किसी का अगर शुगर लेवल ज्यादा रहता है तो उसमें हो सकता है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग प्रॉब्लम। अगर किसी को है हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम तो उसको हो सकता है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग। उसके साथ साथ अगर किसी को है लिवर या किडनी में समस्या, that may cause sexual dysfunctioning. और अगर कोई करता है अल्कोहल का ज्यादा seven, that may also cause sexual dysfunctioning. और अगर कोई है, किसी को लत है ज्यादा ड्रग्स लेने का, that may also cause sexual dysfunctioning. तो ये सब फैक्टर्स हैं which may leads to sexual dysfunctioning. उसके साथ साथ कुछ फैक्टर और हैं जिनको बोलते हैं साइकोलॉजिकल फैक्टर, जैसे काम। अगर किसी के काम में जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा है और उस प्रेशर से अगर स्ट्रेस या एंग्जाइटी बढ़ जाती है that may also cause sexual dysfunctioning. उसके साथ साथ अगर शादीशुदा ज़िंदगी में कुछ समस्याएँ हैं that may cause sexual dysfunctioning. उसके अलावा फीलिंग ऑफ़ गिल्ट यानी हीन भावना आना भी एक प्रॉब्लम है जिससे हो सकता है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग और affect of past sexual trauma यानी जो हमारे पुराने सेक्सुअल एक्सपीरियंस खराब होते हैं उनसे भी हो सकता है लो सेक्सुअल डिजायर या सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग। तो अगर हम बात करें सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग के टाइप का, तो मेल्स में जो कॉमन प्रॉब्लम है वो है इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग को बोलते हैं ईडी, इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग का प्रॉब्लम। उसके साथ साथ प्री मैच्योर एजेकुलेशन या रिटार्डेड एजेकुलेशन और इनहिबिटेड सेक्सुअल डिजायर। तो इसको अगर हम कैटेगराइज करें तो पहला प्रॉब्लम है ED, erectile dysfunctioning, second is problem in ejaculation and third is sexual desire का कम होना। ये है कॉमन मेल सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग। और अगर बात करें हम मेल हो या फीमेल हो, दोनों में होता है एक problem and that is called libido. Libido means sexual desire, काम इच्छा। काम इच्छा का कम होना भी एक प्रॉब्लम है जो मेल और फीमेल दोनों में हो सकता है। सो लिबिडो क्या है? Libido is a sex drive, और सेक्स ड्राइव अगर कम होगा मेल में या फीमेल में तो उससे भी हो सकता है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग। और अगर बात की जाए सेक्सुअल ड्राइव का, तो सेक्सुअल ड्राइव प्रभावित होता है किनसे? सबसे पहला biological factor, psychological factor and social factor. ये तीन फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हैं, जिम्मेदार हैं फॉर सेक्स डिराइव और लिबिडो प्रॉब्लम। उसके साथ साथ अगर हम बात करें सिम्टम का, अगर किसी मेल्स में देखें, मेल्स में अगर है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग तो उसमें क्या-क्या सिम्टम या क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं। तो सबसे पहला इनेबिलिटी टू अचीव और maintain an erection suitable for intercourse, यानी जो मेल्स में इरेक्शन है अगर वो प्रॉपर नहीं है, इसको बोलते हैं इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग, तो ये एक सिम्टम है कि मेल्स में है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग। उसके साथ साथ अगर मेल्स में इजेकुलेशन बहुत जल्दी हो जाता है या होता है बहुत देर से, that is also a symptom which indicate sexual dysfunctioning in the males. उसके अलावा जो इजेकुलेशन होता है अगर उस पर कंट्रोल ना हो, इजेकुलेशन बहुत जल्दी हो जाए, तो वो भी एक है dysfunctioning in the male sexual health. तो ये कुछ सिम्टम है, अगर मेल्स में ये सिम्टम है, जैसे इरेक्शन का प्रॉपर ना होना, इजेकुलेशन में प्रॉब्लम होना या हो जाना बहुत जल्दी ejaculation, these are all symptom of male sexual dysfunctioning. अगर बात की जाए महिलाओं का, महिलाओं में कौन कौन से सिम्टम्स हैं अगर वो दिखाई देते हैं तो हो सकता है sexual dysfunctioning, and that is first is inability to achieve orgasm, यानी ऑर्गेज्म अचीव ना कर पाना। Second is inadequate vaginal lubrication, या इंटरकोर्स से पहले और इंटरकोर्स के दौरान अगर वेजाइना में लुब्रिकेशन कम होता है, that is also a symptom which indicate sexual dysfunctioning in the female. And third is intercourse के टाइम पे अगर जो वेजाइनल मस-, वेजाइनल मसल, मसल्स होती हैं उनमें प्रॉपर रिलैक्सेशन नहीं होता, that may cause pain in intercourse and that is a symptom which indicate the occurrence of sexual dysfunctioning in the female. तो ये कुछ लक्षण हैं, अगर ये महिलाओं में होते हैं या पुरुषों में होते हैं तो हो सकता है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग प्रॉब्लम। तो अगर बात करें हम मेल्स का या फीमेल्स का, मेल्स में फीमेल्स में अगर कोई भी है सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग प्रॉब्लम तो उसके लिए हमारे पास है बहुत ही शानदार बेहतरीन समाधान। The solution which we have in the form of Keva products are the product which will help in curing, managing the sexual dysfunctioning problem in males and female. और आज के इस सेशन में जो प्रोडक्ट हम डिस्कस करेंगे वो आपके सामने आने वाले हैं। आज हम बात करेंगे कीवा के इन चार शानदार प्रोडक्ट के बारे में। पहला है Keva Emtone syrup, second Keva Catuaba capsule, third is Keva power plus tablet and fourth one Keva American ginseng drop. आज हम बात करेंगे कीवा के इन चार शानदार प्रोडक्ट के बारे में जो बहुत बेनिफिशियल हैं for sexual wellness of male and female. तो सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो है कीवा एमटॉन सिरप, और ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है एक बहुत ही इफेक्टिव पावरफुल सप्लीमेंट जो देता है उनके सेक्सुअल हेल्थ को शानदार बनाता है और देता है शानदार recovery in all type of sexual dysfunctioning. तो अगर हम बात करें कीवा एमटॉन सिरप क्या है और क्या ये हेल्प करेगा मेल्स का और फीमेल का, तो कीवा एमटॉन सिरप एक ऐसा शानदार सेक्स बूस्टर सिरप है जो मेल और फीमेल दोनों के लिए होता है बहुत ही इफ़ेक्टिव। और मेल और फीमेल जिसको भी है कोई भी सेक्सुअल प्रॉब्लम वो ले सकता है Keva एमटॉन सिरप। और ये क्या करेगा, ये एक ऐसा शानदार हर्बल प्रिपरेशन है जो महिलाओं में या पुरुषों में होता है सेक्सुअल कमजोरी, उसको दूर करने में हेल्प करेगा, एनर्जी लेवल को बूस्टअप करेगा, सेक्स डिजायर को इंप्रूव करेगा, उसके साथ साथ देगा शानदार स्टेमिना। और अगर बात करें मेल्स का तो हेल्प करेगा in the increasing level of testosterone. उसके साथ साथ ये मेल और फीमेल दोनों में जो डिजायर है, सेक्सुअल डिजायर को बढ़ाने में हेल्प करेगा और इंप्रूव करेगा सेक्सुअल परफॉर्मेंस को। तो अगर एमटॉन सिरप कोई महिला या पुरुष लेते हैं तो उससे क्या होगा, उससे उसको मिलेगा एक शानदार नई एनर्जी का संचार, उसके साथ साथ बॉडी का स्टेमिना बढ़ेगा और जो भी सेक्सुअल परफॉर्मेंस है उसमें मिलेगा शानदार बेहतरीन इंप्रूवमेंट। तो अगर बात की जाए इसके बेनिफिट का, इसके लेने से क्या होगा, सबसे पहले स्टेमिना होगा बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन, और बॉडी को मिलेगा शानदार एनर्जी लेवल, यानी आप रहेंगे ज्यादा एक्टिव, ज्यादा एनर्जेटिक और आपको थकान जल्दी से नहीं होगा। अगर बात करें मेल्स का तो ये हेल्प करेगा टेस्टोस्टेरोन के लेवल को बढ़ाने में, जिससे होगा शानदार मेल सेक्सुअल हेल्थ। उसके साथ साथ मेल्स के अंदर ये करेगा बेटर ब्लड सप्लाई, ताकि हो सके प्रॉपर इरेक्शन। उसके साथ साथ ये हेल्प करेगा to achieve peak sexual performance, ताकि मिले संतुष्टि। उसके साथ साथ मेल्स और फीमेल्स में जो भी है लॉस ऑफ लिबिडो, जो सेक्सुअल डिजायर कम हो जाती है, उसको बढ़ाने में हेल्प करेगा Keva एमटॉन सिरप। और अगर बात की जाए इसके कंपोजिशन का, तो हर 10 एम एल Keva एमटॉन सिरप में आपको मिलेगा 300 मिलीग्राम शुद्ध कुचला एक्सट्रैक्ट, 100 मिलीग्राम इसमें है सलाम पंजा एक्सट्रैक्ट, 400 मिलीग्राम है कौच बीज एक्सट्रैक्ट, 100 मिलीग्राम है शतावरी, 100 मिलीग्राम गोखरू 10 10 मिलीग्राम, केसर 150 मिलीग्राम, अश्वगंधा और 150 मिलीग्राम आपको मिलेगा अतिबला एक्सट्रैक्ट। और ये ऐसा शानदार हर्बल सिरप बनता है जिसको लेने से मिलेगा शानदार sexual performance both in male and female. तो इसके लिए एक मेल या फीमेल ले सकते हैं, दिन में एक या दो चम्मच, दिन में तीन बार खाना खाने के बाद, सुबह दोपहर शाम, पांच से लेके दस एम एल ले सकते हैं एमटॉन सिरप और पा सकते हैं शानदार सेक्सुअल हेल्थ, चाहे हो मेल या हो फीमेल। और ये था हमारा आज का पहला उत्पाद। सेकंड प्रोडक्ट जो आज, आज हम डिस्कस करेंगे वो बहुत शानदार है और वो है कीवा कटवाबा कैप्सूल। और कीवा कटवाबा कैप्सूल क्या है और कैसे करता है ये शानदार बेहतरीन काम, इसके बारे में आज हम जानते हैं। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कटवाबा कैप्सूल का, तो इसमें आप मिलेंगे तीन शानदार हर्ब्स का एक्सट्रैक्ट। पहला है इरेथ्रोजाइलम कटवाबा, उसका जो बार्क है, छिलका है, उसका extract. Second is horny goat weed, इसको बोलते हैं एपीमीडियम सैगिटेटम, और इसका जो पत्ती होती है उससे उसका होता है इसके अंदर एक्सट्रैक्ट। और थर्ड है जिनसेंग, और इसकी रूट का इसके अंदर पाया जाता है एक्सट्रैक्ट। तो कीवा कटवाबा कैप्सूल मिलके बना है तीन हर्ब्स का, जिसमें है catuaba, horny goat weed and ginseng. और अगर बात करें इन हर्ब्स का बेनिफिट हमारी बॉडी के लिए क्या है और कैसे करती है ये हर्ब्स शानदार काम, तो सबसे पहला यहाँ पे जो हर्ब है वो है बार्क ऑफ इरेथ्रोजाइलम कटवाबा, यानी कटवाबा के बार्क का इसके अंदर एक्सट्रैक्ट होता है, जो होता है बहुत बेनिफिशियल लिबिडो को बढ़ाने में, यानी ये मेल और फीमेल दोनों की सेक्स डिजायर को बढ़ाने में हेल्प करेगा। उसके साथ साथ ये मेल्स के लिए होता है बहुत ही इफेक्टिव, इंप्रूव करता है मेल सेक्सुअल हेल्थ को, मेल सेक्सुअल परफॉर्मेंस को, और पुरुषों के अंदर जो भी सेक्सुअल प्रॉब्लम है, चाहे वो हो टाइमिंग का प्रॉब्लम या हो परफॉर्मेंस का, स्टेमिना का, एनर्जी का, उसको बढ़ाने में हेल्प करेगा कटवाबा कैप्सूल के अंदर मौजूद कटवाबा हर्ब। और अगर हम बात करें कटवाबा हर्ब्स का, इसके बेनिफिट क्या है? ये हमारी बॉडी में जाके एंजाइटी को, बेचैनी को कम करने में हेल्प करेगा, नींद को प्रॉपर करेगा, थकान को दूर करेगा और बॉडी में करेगा शानदार ब्लड का फ्लो, जिससे हमारा मेमोरी शानदार होगा और हमारी याददाश्त भी बनेगी शानदार, प्लस मिलेगा शानदार इरेक्शन। तो अगर बात की जाए कटवाबा कैप्सूल का, इसका जो सेकंड हर्ब है that is very powerful, और वो है हॉर्नी गॉट वीड। और हॉर्नी गॉट वीड के अंदर होता है एक बहुत ही कमाल का सब्सटेंस को बोलते हैं icariin, I C A R I N. और ये इकारिन बहुत शानदार काम करता है इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग में, क्योंकि अगर हम बात करें मेल्स प्रॉब्लम का तो कॉमन है इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग, ई डी प्रॉब्लम। और अगर हम बात करें इरेक्शन का, इरेक्शन इन द मेल्स, तो इरेक्शन कैसे होता है, क्यों होता है? इसके लिए हमारा बॉडी में होता है एक सब्सटेंस जो पाया जाता है ब्लड में, वो होता है नाइट्रिक ऑक्साइड, और ये नाइट्रिक ऑक्साइड बनता है आर्जिनाइन से, जो होता है एक अमाइनो एसिड। तो जब नाइट्रिक ऑक्साइड हमारे ब्लड में उसका लेवल बढ़ेगा और उसके साथ मिलेगा C G M P cyclic guanosine monophosphate. तो नाइट्रिक ऑक्साइड और सीजीएमपी से क्या होगा, इससे जो हमारी मसल्स हैं उनमें होगा रिलैक्सेशन, और उससे क्या होगा, उन मसल में जब रिलैक्सेशन होगा तो उनके अंदर ब्लड का फ्लो बढ़ेगा। और जो मेल पेनिस होता है उसमें होती है तीन ट्यूब्स, उन तीनों ट्यूब्स में ब्लड भरेगा और जब ब्लड फिल होगा वहां पे तो उससे होगा नॉर्मल प्रॉपर इरेक्शन। तो अगर बात की जाए इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग का, तो ये होता है अगर हो normal level of nitric oxide and normal level of cyclic guanosine monophosphate तो होता है नॉर्मल प्रॉपर इरेक्शन। लेकिन स्ट्रेस की वजह से या किसी फैक्टर से अगर बॉडी में बन जाए एक एंजाइम, इसको बोलते हैं P D E five enzyme अगर बन जाता है, इसको बोलते हैं फोस्फोडाइएस्टरेज टाइप फाइव एंजाइम, अगर वो बन जाता है तो क्या करेगा, that will block the activity of cGMP. वो सीजीएमपी काम को ब्लॉक कर देगा और सीजीएमपी जब काम नहीं करेगा तो जो मसल्स हैं वो रिलैक्स नहीं होंगी, और जब मसल रिलैक्स नहीं होंगी तो पेनिस के जो ट्यूब, ट्यूब्स हैं उनमें ब्लड फिल नहीं होगा और इरेक्शन नहीं होगा। तो इरेक्शन ना होने का मेल्स में जो सबसे बड़ा कारण है वो है P D E five enzyme का बनना। फोस्फोडाइएस्टरेज टाइप फाइव एंजाइम जितना ज्यादा बनेगा उतना ज्यादा होगा प्रॉब्लम इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग का। तो उस प्रॉब्लम को क्योर करने में, ठीक करने में हेल्प करता है horny goat weed. Horny goat weed में होता है icariin, I C A R I N. और ये इकारिन क्या करता है, ये बॉडी में जाके जो भी बनता है P D E five enzyme उसका बनना बंद कर देता है। और जब पी डी फाइव नहीं बनेगा तो होगा normal level of NO and cGMP, जिससे होगा normal blood flow in the penis tubes और होगा नॉर्मल इरेक्शन। तो हॉर्नी गॉट वीड में आपको मिलेगा इकारिन, और ये इकारिन क्या करेगा, ये पी डी फाइव को ब्लॉक करेगा ताकि हो नॉर्मल इरेक्शन। तो अगर किसी भी मेल्स में है इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग का प्रॉब्लम, उसको आप दे सकते हैं कटवाबा कैप्सूल। और ये इकारिन सेम काम करता है जो काम करता है सिल्डेनाफिल सिट्रेट, जो होता है एक केमिकल ड्रग्स, सेम काम करेगा इकारिन जो पाया जाता है हॉर्नी गोट वीड्स के अंदर, करेगा इरेक्शन को बेहतर। उसके साथ साथ तीसरा इसमें जो हर्ब है वो है जिनसेंग। और जिनसेंग एक बहुत शानदार हर्ब्स है जो मेल्स और फीमेल्स दोनों की सेक्सुअल परफॉर्मेंस को बढ़ाने में हेल्प करता है, लिबिडो को बढ़ाता है, सेक्सुअल डिजायर को बढ़ाता है, तनाव को कम करता है और देता है शानदार एनर्जी लेवल प्लस बनाता है इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग, स्ट्रेस को कम करता है। और मेल्स में अगर प्रॉब्लम है इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग का या मेल या फीमेल दोनों उनमें अगर अगर होता है थकान तो उसको कम करने में, हटाने में हेल्प करेगा जिनसेंग। तो कीवा कटवाबा कैप्सूल ऐसा शानदार हर्ब्स है जिसमें आपको मिलेगा extract of catuaba, horny goat weed and ginseng, जो होगा बहुत शानदार टू एनहेंस और to give a power packed performance for males and female. और मेल्स में इंप्रूव करेगा सेक्सुअल परफॉर्मेंस को, इरेक्शन को बेहतर बनाएगा, स्ट्रेस को दूर करेगा और देगा शानदार सेक्सुअल परफॉर्मेंस के लिए आप दे सकते हैं एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम को, सुबह शाम खाना खाने के बाद। और तीसरा जो प्रोडक्ट आज हम डिस्कस करेंगे वो है कीवा पावर प्लस टैबलेट। और हमारे पास इसका जूस भी आता है, लेकिन अगर बात करें हम टैबलेट का, तो टैबलेट एक ऐसा शानदार हमारे पास सप्लीमेंट है जिसमें आपको मिलते हैं बहुत शानदार कंपोजिशन ऑफ डिफरेंट हर्ब्स। तो सबसे पहले बात करते हैं the composition and benefits of power plus extract. सबसे पहला इसमें जो हर्ब है that is Lepidium meyenii, इसको बोलते हैं हिंदी में मक्का रूट। और मक्का रूट का जो सोर्स है that is Peru, Peru में पाया जाता है मक्का रूट। और ये क्या करता है, ये सेक्सुअल हेल्थ के लिए होता है बहुत ही शानदार, मेल्स में बढ़ाता है इरेक्शन को और इंप्रूव करता है फर्टिलिटी को और क्योर करता है बांझपन की समस्या को। उसके साथ साथ एक ऐसा शानदार हर्ब्स है जो मेल और फीमेल दोनों की सेक्सुअल डिजायर को बढ़ाने में हेल्प करता है और मेल्स के स्पर्म काउंट को या क्वालिटी को बढ़ाने में हेल्प करेगा मका रूट एक्सट्रैक्ट जो मिलेगा आपको पावर प्लस टैबलेट के अंदर। सेकंड इसके अंदर जो हर्ब है वो है एपीमीडियम सैगिटेटम यानी हॉर्नी गॉट वीड। उसके बारे, बारे में अभी हमने बात किया था इन कीवा कटुआबा कैप्सूल। इसमें होता है इकारिन जो करेगा नॉर्मल इरेक्शन, उसके साथ साथ ये बढ़ाएगा लेवल ऑफ टेस्टोस्टेरोन जिससे मिलेगा शानदार मेल सेक्सुअल हेल्थ। तीसरा इसके अंदर जो हर्ब है that is टाइलोपटेलम ओलिकॉइड्स, इसको हिंदी बोलते हैं मरापुआमा। और इसका जो सोर्स है वो है ब्राजील, ये लाया जाता है ब्राजील से और ये बहुत शानदार काम करता है to cure erectile dysfunction problem in the male. चौथा इसके अंदर जो हर्ब है वो है विदेनिया सोमनीफेरा यानी कि अश्वगंधा, इसका जो सोर्स है वो है श्रीलंका। और ये क्या करेगा, ये सेक्सुअल परफॉर्मेंस को बढ़ाने में हेल्प करेगा, उसके साथ साथ लिबिडो को इंप्रूव करेगा, परफॉर्मेंस को बढ़ाएगा और क्योर करेगा इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग की प्रॉब्लम को। पांचवा इसके अंदर जो हर्ब है वो है That is asparagus racemosa यानी शतावरी, और इसका सोर्स है वो है श्रीलंका। और ये शतावरी क्या करेगा, ये बहुत शानदार काम करता है टू ट्रीट फीमेल इनफर्टिलिटी, महिलाओं में जो बांझपन होता है उसको क्योर करने में हेल्प करता है शतावरी। उसके साथ साथ लिबिडो को बढ़ाएगा, सेक्सुअल डिजायर को इंप्रूव करेगा और महिलाओं में जो बार बार होता है मिसकरेज, गर्भपात, उसको कंट्रोल करने में हेल्प करेगा। और महिलाओं में मीनोपॉज की वजह से या ल्यूकोरिया से जो प्रॉब्लम हो जाती है उसको मैनेज करने में हेल्प करता है शतावरी, जो मिलेगा आपको Inkiva power plus tablet. Next इसके अंदर आपको मिलेगा herbs that is Tribulus terrestris, इसको हिंदी बोलते हैं गोखरू, और इसका सोर्स है यूनाइटेड स्टेट। और ये क्या करता है, ये इंप्रूव करता है लेवल ऑफ टेस्टोस्टेरोन, जिससे मिलता है शानदार male sexual health, body weight होगा बहुत बेहतरीन, इंप्रूव करेगा सेक्स की डिजायर को। और ये मेल्स में जो भी होता है इंपोटेंसी यानी बांझपन, उसको दूर करने में हेल्प करेगा और क्योर करेगा इरेक्शन की प्रॉब्लम को। सातवां इसके अंदर जो हर्ब है that is स्प्लीलेंथिस एक्मिला, इसको हिंदी बोलते हैं अकरकरा, और ये मिलता है ब्राजील में। और ये होता है एक बहुत ही जबरदस्त एफ्रोडियासिक हर्ब यानी कामोत्तेजक जड़ी बूटी है जो सेक्सुअल पावर को बढ़ाने में हेल्प करेगा, इजेकुलेशन को इंप्रूव करेगा और देगा शानदार सेक्सुअल परफॉर्मेंस। आठवां इसके अंदर जो हर्ब है that is Chlorophytum बोरीवेलम, इसको बोलते हैं हिंदी में सफेद मूसली, और ये मिलता है श्रीलंका में। और ये बहुत शानदार काम करता है लिबिडो को बढ़ाने में और महिलाओं में या पुरुषों में जो भी होता है बांझपन की समस्या उसको क्योर करने में हेल्प करता है सफेद मूसली एक्सट्रैक्ट। नौवां इसके अंदर जो हर्ब है that is Myristica fragrans, इसको बोलते हैं हिंदी में जायफल, और सोर्स है इसका इंडोनेशिया। और ये क्या करता है, ये मेल्स के स्टेमिना को बढ़ाने में हेल्प करेगा, टाइमिंग को, परफॉर्मेंस को बेहतर करेगा, तनाव को, बेचैनी को कम करेगा और देगा शानदार फर्टिलिटी लेवल, जिससे हम क्योर कर सकते हैं all type of impotency in the males. दसवां इसके अंदर जो हर्ब है वो है इलेक्ट्रोकॉकस सेंटिकोकस को बोलते हैं जिनसेंग, और ये है साइबेरियन जिनसेंग, जो सेक्सुअल डिजायर को बढ़ाने में हेल्प करेगा, कामोत्तेजक होता है और हमारी बॉडी में स्ट्रेस लेवल को मैनेज करने में हेल्प करेगा और क्योर करेगा इरेक्शन की प्रॉब्लम को और बढ़ाएगा सेक्सुअल डिजायर को।
नेक्स्ट इसके अंदर जो हर्ब है वो है एस्फाल्टम, इसको बोलते हैं हिंदी में शिलाजीत, सोर्सेस चाइना। और ये शिलाजीत क्या करता है, ये बढ़ाता है हमारे स्टेमिना को, बॉडी के एनर्जी लेवल को, सेक्सुअल डिजायर को और सेक्सुअल पावर को बढ़ाने में हेल्प करता है शिलाजीत, जो मिलेगा आपको इन Keva power plus tablet. उसके अलावा इसमें आपको मिलेगा लवंगा स्केंडेसिस को बोलते हैं हिंदी में लौंग या लौंग लता, और लौंग बहुत शानदार होता है एंटीऑक्सीडेंट जो सेक्सुअल पावर को बढ़ाने में हेल्प करता है, सेक्सुअल कमजोरी को दूर करता है, एनर्जी लेवल को बढ़ाता है और देता है शानदार एनर्जी, शानदार स्टेमिना, ताकि हो बेहतर परफॉर्मेंस इन द इंटरकोर्स। उसके साथ साथ अगर बात करें पावर प्लस टैबलेट, एक ऐसा शानदार हर्बल प्रिपरेशन है जो सेक्सुअल प्रॉब्लम के अलावा बॉडी में बढ़ाता है एनर्जी के लेवल को, बेहतर करता है ब्लड के फ्लो को और देता है शानदार immunity response to male and female. तो इसको अगर आप कोई भी मेल या फीमेल लेते हैं तो उनसे उनका सेक्सुअल परफॉर्मेंस बेहतर होगा, स्टेमिना एनर्जी लेवल बढ़ेगा, इम्यून सिस्टम इंप्रूव होगा और थकान की प्रॉब्लम से वो पाएंगे राहत। तो इसके लिए आप दे सकते हैं एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम को, सुबह शाम खाना खाने के बाद। And this is our third product of the day. और आज का जो आखिरी प्रोडक्ट है वो है एक बहुत शानदार ड्रॉप है और वो है Keva अमेरिकन जिनसेंग ड्रॉप। और ये भी एक बहुत शानदार फॉर्मुलेशन है जो बहुत बेनिफिशियल होता है सेक्सुअल परफॉर्मेंस के लिए, उसके साथ साथ नॉर्मल बॉडी की हेल्थ के लिए। तो अमेरिकन जिनसेंग ड्रॉप की अगर बात करें तो ये एक बहुत शानदार होता है इम्यून बूस्टिंग सब्सटेंस। ये इसको लेने से हमारा इम्यून सिस्टम बहुत शानदार तरीके से काम करता है और मिलता है हमें शानदार सपोर्ट ताकि हो हमारा बॉडी का बेहतर इम्यून सिस्टम। उसके साथ साथ ये हमारे हार्ट को रखता है हेल्दी, ये हमारे हार्ट हेल्थ को अच्छा बनाने में सपोर्ट करेगा। उसके साथ साथ ये स्ट्रेस को मैनेज करने में हेल्प करता है और जब स्ट्रेस नहीं होता है तो उससे होता है automatically better sexual performance, better body energy level. उसके साथ साथ ये देगा बॉडी को शानदार एनर्जी लेवल और देगा शानदार सेक्सुअल पावर, इंप्रूव करेगा सेक्सुअल स्टेमिना को, बॉडी के एनर्जी लेवल को। और इसको बोलते हैं एक एडेप्टोजेनिक हर्ब, यानी एक ऐसी जड़ी बूटी होती है जो हमारी बॉडी में जो भी फंक्शन डाउन हो गए हैं उनको नॉर्मल करने में हेल्प करता है अमेरिकन जिनसेंग ड्रॉप, और इसको बोलते हैं एडेप्टोजेनिक हर्ब। तो हमारी बॉडी की बात करें तो अगर हमारा बॉडी का एनर्जी लेवल डाउन है, इम्यून सिस्टम डाउन है, बॉडी फंक्शन डाउन है, उसको नॉर्मल करने में हेल्प करेगा अमेरिकन जिनसेंग ड्रॉप। बॉडी को देगा शानदार support to improve immunity, heart health को अच्छा रखेगा, स्ट्रेस को मैनेज करेगा और देगा शानदार एनर्जी लेवल और इंप्रूव करेगा सेक्सुअल पावर को, सेक्सुअल स्टेमिना को। उसके लिए आप ले सकते हैं दस ड्रॉप सुबह, दस ड्रॉप शाम को, सुबह शाम खाली पेट कीवा अमेरिकन जिनसेंग ड्रॉप। तो ये थे आज के हमारे चार बेहतरीन उत्पाद जिनका अगर आप एज ए कॉम्बो यूज करते हैं तो आपको मिलेगा शानदार बेहतरीन result in all type of sexual problem, चाहे वो हो मेल्स में या हो फीमेल्स में। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका सेक्सुअल हेल्थ शानदार हो, स्टेमिना बढ़े, परफॉर्मेंस बढ़े, टाइमिंग बढ़े, उसके साथ साथ बॉडी को मिले शानदार एनर्जी लेवल, स्ट्रेस प्रॉब्लम ना हो, इम्यून सिस्टम बेहतर हो, तो उसके लिए आप यूज कर सकते हैं, रिकमेंड कर सकते हैं कीवा का ये शानदार combo to improve all type of sexual problem in male and female. तो आज के लिए मेरी तरफ से फिलहाल इतना ही, और उम्मीद करता हूं कि आपको इसमें कुछ नई जानकारी मिला होगा और इस जानकारी को आप शेयर करके अपने बिजनेस को शानदार बुलंदी पे लेके जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमने बात किया था कि आज के टाइम पे ये सेक्सुअल प्रॉब्लम कॉमन है मेल्स में भी और फीमेल्स में भी, तो उनका लिए हमारे पास ये शानदार समाधान है और इसको यूज करके आप पा सकते हैं शानदार बॉडी, शानदार हेल्थ, शानदार एनर्जी लेवल। सो आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much. और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो और जो लोग नहीं आ पाए उन तक जानकारी पहुंचाना चाहते हैं तो ये हमारा सेशन था लाइव ऑन और फेसबुक पेज, तो वहां पे जाके आप इसको शेयर कर सकते हैं ताकि जानकारी सब तक पहुंच सके। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much. Keep learning, keep growing with Keva. Thank you very much. Thank you.